प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने MRS Study परिवार में। तो डियर, यहाँ पे जो है एक ग्रेट न्यूज़ निकल कर आई है और ये ग्रेट न्यूज़ अपने बिहार के लोगों के लिए जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब एक खुशी का पल कह सकते हैं कि ये आपका होने वाला है। तो यहाँ पे सौर ऊर्जा से जो है बिजली लोगों को मिलेगा, उसके रिगार्डिंग सूबे में ऑस्ट्रेलिया की कंपनी करेगी निवेश। ठीक है, बिहार में सोलर ऊर्जा क्षेत्र में संभावनाओं को देखते हुए ऑस्ट्रेलिया ने निवेश की इच्छा जताई है। सोमवार को ऊर्जा भवन में सूबे के ऊर्जा योजना एवं विकास मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव से मुलाकात के दौरान कोलकाता ऑस्ट्रेलिया कंसुलेट जनरल जो थे उन्होंने यह इच्छा प्रकट किया है और मुलाकात के दौरान कंसुलेट जनरल ने आश्वासन दिया है कि ऑस्ट्रेलियाई कंपनी जल्द ही बिहार का दौरा करेगी और सौर ऊर्जा के क्षेत्र में निवेश की बात को आगे बढ़ाएगी। वायलान दो दिन के बिहार दौरे पर हैं। इस दौरान ऊर्जा मंत्री ने उन्हें नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में किए जा रहे कार्यों की जानकारी दी। इस मुलाकात के दौरान ऊर्जा विभाग के सचिव पंकज कुमार पाल और S B P D C L के प्रबंधक निदेशक महेंद्र कुमार और N B P D C L के प्रबंधक निदेशक नीलेश देवरे भी उपस्थित थे। ऊर्जा योजना एवं विकास मंत्री ने जो है कहा कि ऊर्जा के क्षेत्र में बिहार में निरंतर विकास का कार्य चल रहे हैं। दरभंगा और सुपौल में पहले से दो floating solar power plant commission किया जा चुका है। वहीं दक्षिणी दक्षिण बिहार में कई ऐसे पहाड़ हैं जहां पेड़ नहीं है, ऐसे पहाड़ों पर भी सोलर प्लांट लगाने की संभावनाओं पर हम काम कर रहे हैं। पैंतीस सौ सरकारी भवनों पर लगाए गए सोलर पैनल। ऊर्जा विभाग के सचिव पंकज कुमार पाल ने कहा कि बिहार में जल जीवन हरियाली मिशन के तहत गैर परंपरागत बिजली उत्पादन को हर तरह से प्रोत्साहित किया जा रहा है। अब तक पैंतीस सौ से अधिक सरकारी भवनों पर सो, सोलर पैनल लगाए जा चुके हैं और अगले दो वर्षों में 9000 सरकारी भवनों पर सोलर पावर प्लांट लगाने की योजना को स्वीकृति मिल चुकी है। इसी प्रकार सभी पंचायतों में सोलर स्ट्रीट लाइट लगाने का कार्य तेजी से चल रहा है। केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में जारी सर्वेक्षण रिपोर्ट के अनुसार बिहार में सोलह हज़ार मेगावाट गैर परंपरागत बिजली का उत्पादन हो सकता है है ना। मतलब सोलह हज़ार मेगावाट का बिजली जो है यहाँ पे उत्पादन किया जा सकता है, बट अभी किया नहीं जा रहा है। तो उस और आ, मतलब ये चीज़ें प्रोसीड हो रही है और कहीं ना कहीं इससे जो बिहार के कैंडिडेट होने वाले हैं और जिनके पास डेफिनेटली एक्सपीरियंस होगा तो ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगा। तो सोलर को लेकर जो है अपना बिहार स्टेट भी जो है अपनी कदम को और आगे की ओर बढ़ाया है। पहले भी बढ़ा हुआ था बट एक कदम और आगे बढ़ा है और ऑस्ट्रेलियाई कंपनी जो है आएगी, निवेश करेगी तो डेफिनेटली जहाँ पे भी सोलर प्लांट बनेगा, क्योंकि पहाड़ी एरिया को यहाँ पे जो है ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, तो डेफिनेटली ये दक्षिण बिहार के बारे में बोला जा रहा है। तो वहाँ पे सोलर प्लांट अगर पहाड़ों पे लगता है तो डेफिनेटली उसे बेनिफिट गवर्नमेंट को मिलेगा, क्योंकि आपको पता है कि दक्षिण बिहार में गर्मी भी जो है बहुत ज़्यादा है। ये चीज़ है कि ये सीजनली गर्मी आता है, बरसात तो बरसात और ठंडी तो ठंडी, लेकिन फिर भी बिजली तो उत्पादन अगर गर्मी के टाइम में भी अगर देखा जाए तो गर्मी के दिनों में हम लोग जो है रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज का यूज कर सकते हैं और बरसात और ठंड के दिनों में हम लोग जो है नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स को यूज कर सकते हैं, जिससे जो कंजम्पशंस है हमारा नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज का वो हमारा कम हो पाएगा, है ना। बाकी इससे रिलेटेड जो भी अपडेट्स होंगे आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा। बाकी इस ओपिनियन पे आपका क्या कहना है, इस न्यूज़ को लेकर आपको क्या कहना है, comment करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.